चुनावी राज्य राजस्थान में नतीजे आ चुके हैं और भाजपा को स्पष्ट बहुमत मिला है। एक सौ निन्यानवे में से 115 सीटों पर भाजपा जीती है तो वहीं उनहत्तर सीटों पर कांग्रेस को जीत मिली है। ऐसे में अब पार्टी के सामने सबसे बड़ी चुनौती यह है कि मुख्यमंत्री किसे बनाया जाए। सीएम पद की इस रेस में कई नाम सामने आ रहे हैं। चर्चा यह है कि भाजपा नेतृत्व बालकनाथ के नाम पर विचार कर रहा है तो वहीं दूसरी ओर पूर्व सीएम रही vasundhara raje भी अपने यहां विधायकों को निमंत्रण देकर दिल्ली को संदेश देने की कोशिश कर रही हैं। जहां बालकनाथ आज दिल्ली में बीजेपी मुख्यालय पहुंचे, तो वहीं जयपुर में बैठकर ही vasundhara raje ने विधायकों के साथ बैठक शुरू कर दी है और बात सिर्फ बैठक तक ही नहीं रह गई, यहां मामला विधायकों के डिनर तक पहुंच गया। vasundhara raje ने सोमवार शाम को कई विधायकों को अपने घर पर डिनर के लिए बुलाया है। जयपुर में vasundhara raje आवास के अंदर जाते हुए बीजेपी विधायक बहादुर सिंह कोली ने कहा कि vasundhara raje को सीएम बनना चाहिए, लेकिन उन्होंने कहा कि वो पार्टी के फैसले के साथ हैं।
चल बढ़ गई है सीएम को लेकर।
भाई साहब, कल जो घटनाक्रम हुआ उसे किस प्रकार से देखते हैं?
उस पर अच्छा, कल आपकी मुलाकात है, अमित शाह से मुलाकात हुई सर,
कल क्या ये लॉबिंग करने की केंद्रीय नेतृत्व को आ, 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 कह सकते हैं कि प्रेशर पॉलिटिक्स माना जाए इसे?
क्या प्रेशर की पॉलिटिक्स है सर? बस एक शब्द में बता दीजिए।
सर, इसे के, के, किस प्रकार से देखना चाहिए?
जो केंद्रीय नेतृत्व जो फैसला ले लेगा, पार्लियामेंट्री बोर्ड फैसला ले लेगा, वही सबको मान्य होता है।
हम्म, हम्म,
विश्व के सबसे लोकप्रिय नेता माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में हम चुनाव जीते हैं।
हम्म,
जो केंद्रीय नेतृत्व फैसला ले लेगा, पार्लियामेंट्री बोर्ड, वही सभी को मान्य होता है।
सर, विधायक दल की बैठक कब है सर?
इसके अलावा बीजेपी के नवनिर्वाचित जहाजपुर से आने वाले विधायक गोपीचंद मीणा ने vasundhara raje से मुलाकात की और कहा कि लोग vasundhara raje आवास पर पहुंचे। उन्होंने कहा कि वसुंधरा ने पहले बहुत अच्छा काम किया है, लेकिन आलाकमान जिसे सीएम बनाना चाहेगी वही हमारा सीएम होगा। हम पार्टी के साथ हैं। इस डिनर और प्रेशर पॉलिटिक्स का फायदा आने वाले वक्त में वसुंधरा को मिलने वाला है या फिर नहीं, ये आगे देखना होगा।